खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
Delhi का निजामुद्दीन मरकज मामला सामने आने के बाद तेजी से बढ़ रही कोरोना पीड़ितों की संख्या से देश में हाहाकार मचा हुआ है। निजामुद्दीन के पास मौजूद इस मरकज को भीड़ से खाली कराना काफी मुश्किल भरा रहा। सरकार के निर्देश और पुलिस की चेतावनी के बाद भी जमात इस कदर जिद पर अड़ा हुआ था कि आधी रात NSA डोभाल को मनाने के लिए जाना पड़ा। मस्जिद के मौलाना साद दिल्ली पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों के आग्रह को ठुकरा चुके थे। ऐसे में गृह मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से आग्रह किया कि जमात को मस्जिद खाली कराने के लिए राजी करे। जानकारी के मुताबिक गृह मंत्री के आग्रह पर डोभाल 28-29 मार्च की दरमियानी रात दो बजे मरकज पहुंचे। सूत्रों की माने तो डोभाल ने मौलाना साद को समझाया और वहां मौजूद लोगों का Covid-19 टेस्ट कराने को कहा। साथ ही लोगों को क्वारंटाइन में रखने की बात कही। शाह और डोभाल को स्थिति की गंभीरता का पता था क्योंकि सुरक्षा एजेंसियां करीमनगर में इंडोनेशिया के नौ कोरोना पीड़ित लोगों की पहचान कर चुकी थी। सुरक्षा एजेंसियों ने मरकज में कोरोना संक्रमण का संदेश अगले ही दिन सभी राज्यों और पुलिस को भेज दिया था। NSA डोभाल के समझाने के बाद मरकज एक सौ सड़सठ तबलीगी वर्कर्स को अस्पताल में भर्ती कराने पर सहमत हुआ। डोभाल के हस्तक्षेप के बाद ही जमात नेता मस्जिद की सफाई के लिए भी राजी हुए। डोभाल ने मुसलमानों के साथ अपने पुराने संपर्कों का इस्तेमाल कर इस काम को अंजाम दिया। देश की सुरक्षा के लिए रणनीति बनाने के लिए मुस्लिम उलेमा उनके साथ मीटिंग कर चुके थे। आपको बता दें कि दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज में Tablighi Jamaat में शामिल लोगों में से अब तक नौ लोगों की कोरोना से मौत हो चुकी है। मरने वालों में तेलंगाना से छह, तमिलनाडु, दिल्ली, मुंबई से एक एक हैं। निजामुद्दीन के मरकज में करीबन 1548 लोगों को निकाला गया है, जिनमें से 441 लोगों में कोरोना के लक्षण पाए गए हैं, जिसके बाद इन्हें LNJP, Rajiv Gandhi super speciality और जीटीबी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसके अलावा 1107 लोगों को नरेला के आइसोलेशन सेंटर में रखा गया है। निजामुद्दीन मरकज मामले में दिल्ली पुलिस ने मौलाना साद, डॉक्टर जिशान, मुफ्ती शहजाद, एम सैफी, यूनुस और मोहम्मद सलमान के खिलाफ मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। मरकज को आज तड़के करीबन साढ़े तीन बजे पांच दिन बाद खाली कराया गया है, जिसमें करीबन 2100 लोग मौजूद थे। इस बीच मौलाना साद 28 मार्च के बाद से लापता है, जिसकी तलाश जारी है। Indiatime24news के लिए दीपक की रिपोर्ट।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।